हेलो स्ट्रेंट्स थोड़ी वीडियो में प्रोब्लम आ गई थी रुग गया दफोन इसके बाद दुबारा से शुरू हुआ है यहां मैंने पांच सोशन के विरूद अदिकार सोशन के विरूद यह चै मोली का दिकार आते हैं परतेग नागरिक को चै के चै मोली का दिकार मिलते हैं अगर परतेग नागरिक को यह नहीं मिलते तो इसके खिलाप कोर्ट का दरवाजा खट खटा सकते हैं निकि कोर्ट में परतेग नागरिक जा सकता है चै मोली का दिकार द सवतंतर न्याइपाली का यानि कि इतने जो विशेशता हैं हमने उपर पढ़ ली हैं जो मौलीक अधिकार हमने पढ़े हैं उनको या भारत के प्रतेक नागरी को अपने मौलीक अधिकारों को सवतंतर रखने के लिए या किसी भी परकार से जब सोशन होता है उससे बचने के लिए क्यों कि भारत मेंने एक जाती और धर्मों के लोग है अमीर हैं गरीब हैं तो उनको सोशन से बचाने के लिए भारत में न्याय पालिका का कैसकते हैं गठन किया गया है कोर्ट सर्वोच न्यालिया है जैसे सुप्रेम कोर्ट है ये बनाए गए हैं ताकि किसी भी नागरिक के साथ कोई सोसन होता है या कह सकते हैं बेदबा होता है उसके खिलाब वो कोर्ट में जा सकता है इसलिए एक सवतंतर न्याए पालिकाद और आगे है इसके बाद आता है अमने लोक तंतर तो देख लिया क्या है बेजनता का जनता के लिए जनता का सासन ये तो मनें पढ़ लिया बेल लोक तंतर क्या है जनता का सासन जनता अपने परतिनी दियों को चुनती है वो परतिनी दिया अगे सरकार चलाते हैं कानून निर्मान करते हैं अनेक उनके काम आगे बढ़ जाते हैं और उनकी सक्तियों का बंटवारा हो जाता है आगे अनेक परकार की सक्तियों में उनके कामों को बाट दिया जाता है और जो सरकार को चलाते हैं और लेकिन जनता का काम क्या है एक अच्छी सरकार कायम करना अच्छी सरकार मजबूत करना इसके बाद लोकतंतर क्यों जरूरी है लोकतंतर क्यों बहां हमने सासन पर नाली तो चिले, पॉलेंट, घाना, नेपाल और भारत इन देशों का पिछले लेसन में हमने जिकर किया फ़स लेसन में बैं इन देशों ने लोकतंतर स्थापित करने के लिए किन-किन कठनाईयों का सामना करना पड़ा है इन से पहले लोकतंतर से पहले वहां कौन-कौन सी सरकारे थी या किस परकार की सासन विवस्ता थी लोकों ने किस परकार उस सासन विवस्ता को उखाड़के क्या स्थापित किया लोकतंतर है अगर लोकतंतर में कह सकते हैं उन्होंने विश्वास जताया है तो वश्य कुछ ना कुछ जो है कह सकते हैं कि खुबियां होगी लोगतंतर में सबसे पहले यहां समान कह सकते हैं कि लोगतंतर अपनाने के सबसे बड़ा कारण क्या था अगर हम उन्हीं विशेष्टाओं पर जिकर करें पिछे हमने जो विशेष्टाओं अपनाई हैं अगर हम भारत का जिकर करे भारत ने लोकतंतर क्यों अपनाया ताकि आने वाड़े समय में भारत को दोबारा से किसी बड़े देश का गुलाम ना होना पड़े तो फिर हमारे पबलिक को जनता को अंगरेज्जों के अंडर में जो यातनाय सही हैं जो परिशानिया आई हैं उनको दोबारा ना सहना पड़े इसलिए लोकतंतर स्थापित किया ताकि बविश्या में हमें ऐसी नोबत ना उठानी पड़े चिले में हमने देखा है पोलेंड में भी ऐसा ही हुआ था सैनिक तक्ता पल्ट चीने में और पोलेंड में हुआ किस परकार से निक तफ्टा पल्टोंगे बाद वहाँ के राजाओं के कतले आम हुए और दोबारा वहाँ लोगों ने किस परकार से जो ताना साहिसासन तो उसको उखाड करके लोकतंतर स्थापित किया यह हम पाकिस्तान का भी नाम है पाकिस्तान में क्या हुआ दा पाकिस्तान में भी ऐसे हुआ दा स्टार्टिंग में वहां लोकतंतर स्तापित किया गया लेकिन बाद में क्या हुआ वहां ताना साई सासन स्तापित हो गया जर्नल प्रवेज मुसर्ब वहां तीनों सेना होगा जर्नल था उसने क्या किया धीरी दिरेपूरी सेना अपने कबजे में करके और लोग तंत्र में या कह सकते हैं उखाड करके अपना सासन व्यवस्तित कर लिया और ताउमर यानि की जब तक वो जीवित रहेगा वो पाकिस्तान का क्या रहेगा राश्टरपती स्विधान में क्या कर लिया उसको अपने आपको जीवन रास्टरपती जब तक वो जीवित रहेगा तब तक पाकिस्तान का रास्टरपती रहेगा सविधान में चेड़ चाड़ करके या कैसकते सविधान में चेंज कर दिये बदलाव कर दिये अपने आपर को रास्टरपती गोशित कर लिया लेकिन उसके बाद भी ऐसा पढ़ा बलीदान दिये तो यह सारा पिछले लेसन हमने फस्ट लेसन में पढ़ लिया है तो लोकतंतर क्यों जरूरी है आपको जो फस्ट लेसन पढ़ोगे तो पता चल जाएगा अगर अमबार्त पर नजर दोड़ाएं तो भारत में जो स्थीती आप लोकतंतर की देखोगे बैसारी चीज़ें हमारे देश में जैसे लोकतंतर है लेकिन हमारे भी यहां लड़ाई जगड़े होते हैं या कह सकते हैं के रेलिया होती है या आंदोलन होते हैं लोकतंतर में ऐसा क्यों लेकिन हर मर्ज की दवा नहीं है लोकतंतर बैसारी चीज़ें सारी समिशें लोकतं लोगतंत्र खतम नहीं कर सकता लेकिन दूसरी सासन प्रणाडियों से बहतर है बजो अमने ताना साही में क्या होता है किसी एक वेक्ति का सासन होता है या फिर दूसरी सासन प्रणाडियों है समयवादी सासन प्रणाडियों है या दूसरी सासन प्रणाडियों है द्यक्सात्मक सासन प्रणाडियों है वहाँ क्या होता है लोकतंतर की बजाई वहाँ पर पुंजी पतियों का या कह सकते हैं कि अमीर लोगों का सासन पर ज्यादा उत्तरदाई होता है या जिनकी संख्या ज्यादा है बहुशे अंखक जिनकी संख्या देश में ज्यादा है वो सासन पर क्या करते हैं अपना कबजा स्तापित करते हैं लेकिन लोगतंतर क्या करता है लोगतंतर बराबर के अधिकार देता है बराबर के सम्मानता जैसे हमारे देश में क्या होगा अनेक जातिदर्मों के लोग हैं हमारे हैं इसाई या बोध नाम मात्र के धरम के लोग रहते हैं लेकिन उनको बरा पालने का है चुनाव लड़ने का है शिक्सपराप्त करने का है उनको बराबर का दिकार है अगर हम बात करें के भारत में ज्यादा संख्या किसकी है हिंदू की हिंदू की संख्या ज्यादा है लेकिन ज्यादा हिंदू की होने के बाद भी यहां हिंदू अपना कबजा स्ताप नहीं कर सकते क्या यहां लोगतंतर है लोगतंतर क्यिए जो किशी भी धरम जाती मज़ब के लोग अगर देश में निवास करते हैं वह भारत के नागरिक हैं सबसे पहले क्या है वो भारतिय हैं उसके बाद आता है जाती धर्मों में बढ़वारा सबसे पहले क्या है वो भारतिया लोग है सविधान के अकॉर्डिंग जो भारत में सविधान स्तापित किया गया है उसके अकॉर्डिंग वो इंडियन है भारतिया है और भारती होने के नाते उनको बराबर के अधिकार मिले हैं, समानताएं परदान की गई है, इसलिए, और आज का ये लेसन इतना इधा, के लोकतंतर क्या है और क्यों जरूरी है, तो हमने जिकर कर लिया, वेब देश में अगर तरक्की करनी है, विकास करना है, लोगों को बरा यहासन पनाललि साके समझ में आ जाएगा Thank you